Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. In this episode we are going to discuss about class 9 science worksheet number 79. आज की इस वर्कशीट में हमारा सेम चैप्टर है जिसको कंटिन्यू रखेंगे, Why Do We Fall ill, यानी हम बीमार क्यों होते हैं। उसमें हम बात करेंगे प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशन की। लास्ट वर्कशीट में भी हमारा ये सेम टॉपिक था जिसमें हमने जनरल मेथड्स की बात की थी कि अगर हमें बीमारी से बचना है तो हम ओवर क्राउडेड प्लेसेस है उनमें जाने से बचें, जो इन्फेक्टेड पर्सन है उससे हम थोड़ा डिस्टेंस रखें, सोशल डिस्टेंसिंग है, या हमारा जो पानी है, वाटर है, वो क्लीन होना चाहिए, फूड है वो भी बैलेंस्ड होना चाहिए। और साथ ही साथ हमने बात की थी कि अपनी इम्यूनिटी को अगर हम स्ट्रॉन्ग कर लें तो हम बच सकते हैं। आज हम स्पेसिफिक जो मेथड है उसकी बात करेंगे। स्पेसिफिक मेथड होता है वैक्सीनेशन। आप सभी को पता है कोरोना की वैक्सीन आ चुकी है, सबको लगने भी वाली है। तो ये जो वैक्सीनेशन है ये स्पेसिफिक मेथड होता है किसी भी डिजीज से बचने का। तो ये आज की वर्कशीट में हम बात करेंगे ये वैक्सीनेशन होता क्या है, कैसे फंक्शन करता है, कैसे वर्क करता है और इम्यूनाइजेशन क्या होता है। तो छोटा सा टॉपिक रहेगा। Let's begin. As it is visible on your screen, this is a worksheet number 79, subject science, date 29th of Jan 2021। Why do we fall ill, हम बीमार क्यों होते हैं, उसमें हम प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशन है उसको डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे व्हाट इज इम्यूनाइजेशन, जो हमारा थीम रहेगा इस वर्कशीट का कि इम्यूनाइजेशन है क्या, ये हम समझेंगे इसी वर्कशीट में। There are different ways to improve our immunity. हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने के कई सारे वेज हैं जिससे हम अपनी इम्यूनिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं। इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने का मतलब है कि किसी भी पैथोजन या किसी भी रोगाणु से लड़ने के लिए हमारी बॉडी कितनी तैयार है। If your immunity is strong there are lesser chances to get infected. अगर हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है इट मीन्स काफ़ी कम चांस हो जाते हैं कि हम इन्फेक्टेड होंगे। जैसे अभी कोरोना वायरस है तो 80% जो लोग थे उनको सिम्टम्स ही नहीं थे। सिम्टम्स क्यों नहीं थे? क्योंकि उनकी इम्यूनिटी वो स्ट्रॉन्ग थी। काफ़ी सारे लोग थे वो यूपी बिहार पहुंचे थे, कहाँ से पहुंचे थे? दिल्ली से पहुंचे थे, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं थी, लेकिन फिर भी कितने बीमार हुए? बहुत कम बीमार हुए। क्यों? क्योंकि उनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग थी। As a second principle of prevention of disease, there are some specific ways to improve our immunity. कि स्पेसिफिक जो, अ, प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशन है उसमें कुछ वेज हैं जिससे हम इस इम्यूनिटी को ऑटोमेटिक स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। Against some deadly specific disease है like that polio, BCG, hepatitis, इनके अगेंस्ट हमारी बॉडी है वो लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। तो ये स्पेसिफिक मेथड है क्या, चलिए देखते हैं कौन सा मेथड है, इसमें क्या किया जाता है कि हमारी इम्यूनिटी एकदम से स्ट्रांग हो जाती है। तो स्पेसिफिक वेज है, जो सेकंड वेज है यानी कि किससे लड़ने का, जो पैथोजेंस है, रोगाणु है, बीमारी है, रोग है, डिजीज है, उनसे लड़ने के लिए।
इसमें वैक्सीनेशन या फिर इसको हम इम्यूनाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वैक्सीनेशन या इम्यूनाइजेशन। बचपन में बहुत सारे इंजेक्शन लगे होंगे आपको, लगा ना, काफ़ी सारे इंजेक्शन लगे हैं, सबके लगते हैं। और ऐसे ही अभी पोलियो के बाद, जैसे अभी थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन है तो यहाँ पे प्लस पोलियो संडे आ रहा है, या अभी कोरोना वैक्सीन दी जा रही है, तो ये क्या है, दिस इज़ द वैक्सीनेशन, और ये ही हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं। तो ये स्पेसिफिक वे है। अब कैसे वर्क करता है? Since the specialized cell of the immune system of our body like white blood cells and the antibodies fight with the external microbes, therefore we can produce immunity against a certain disease by fooling the immune system. हमारी जो वाइट ब्लड सेल्स होती है उनका मेन फंक्शन होता है to fight against the microbes के खिलाफ वो लड़ते हैं, अपने शरीर को वो सुरक्षित रखते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। अब उनको मूर्ख बना करके by fooling these white blood cells हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग किया जाता है। अब कैसे मूर्ख बनाया जाता है कि for this something which is similar to original pathogen but not harmful is injected और introduce into our body in the form of vaccine. कि इसके लिए हमारी जो बॉडी है उसमें एक या तो वीक हो सकता है या फिर similar to the original pathogen है जो कम हार्मफुल होता है, उसको हमारी बॉडी में डाला जाता है। अब कोरोना वैक्सीन में क्या होगा, या तो कोरोना के जैसा ही, कोविड नाइन्टीन के जैसा ही जो वायरस है वो हमारी बॉडी में डाला जाएगा, जो कि कम हार्मफुल होगा और कम हार्मफुल के साथ साथ वो वीक होगा, जो हमारी बॉडी के लिए ऐसे नहीं कह सकते कि नेगेटिवली इफेक्ट करेगा। तो इससे हमारी जो डब्ल्यूबीसी है, वाइट ब्लड सेल्स है, वो उनके साथ लड़ के शरीर में एंटो जो एंटीबॉडीज़ है वो डेवलप कर लेगी, यानी तैयार हो जाएगी। एक तरीके से ये कह सकते हैं कि वो पहले प्रैक्टिस मैच खेल लेगी, प्री बोर्ड की तरह दे लेंगे ये भी white blood cells. So our specialised immunity cells fight and kill the pathogen. हमारी जो स्पेशलाइज्ड इम्यूनिटी है वो फाइट करेगी और पैथोजन को मार सकती है और प्रोड्यूस एंटीबॉडीज, और एंटीबॉडीज है वो डेवलप कर लेगी against it for the future use. यानी कि जब ये सिमिलर टाइप का ओरिजिनल नहीं है डाला जाएगा तो हमारी जो वाइट ब्लड सेल्स है वो इनके खिलाफ भी फाइट करेगी, इनको मार देगी और साथ ही साथ एंटीबॉडीज डेवलप हो जाएगी उसी से लड़ने के लिए। तो उसके बाद नेक्स्ट टाइम अगर ओरिजिनल भी अटैक करता है, रियल वन भी अटैक करता है, तो हमारी बॉडी है वो उसके लिए रेडी हो जाती है, तैयार हो जाती है। Okay, this immunity is enough to fight with the और fight and defeat the original pathogen, यानी ओरिजिनल पैथोजन है उसके लिए फाइट करने के लिए, उसको हराने के लिए तैयार हो जाती है। यानी इसमें एक तरीके से मूर्ख बनाया जाता है वाइट ब्लड सेल्स को, उनको एक वीक जो पैथोजन है, रोगाणु है, उससे लड़ाया जाता है और वो लड़ना लड़ने के साथ साथ, फाइट करने के साथ साथ एक प्रोटीन या एंटीबॉडीज जो है, एंटीबॉडीज है वो डेवलप कर देती है। तो इसलिए यानी एक्चुअल अटैक से पहले ही हमारा बॉडी जो है वो रेडी रहता है कि कैसे फाइट करना है। अब ये एंटीबॉडीज़ की बात हुई कि एंटीबॉडीज़ है वो डेवलप हो जाती है हमारी बॉडी में। ये एंटीबॉडीज़ क्या होती है, चलिए उसको भी देखते हैं।
These are the specialised protective proteins होते हैं। ये क्या है? स्पेशलाइज्ड प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स है produced by the immune system of the body in response to a pathogen. जब पैथोजन हमारी बॉडी में डाला गया वैक्सीन के द्वारा, डाला गया ना इंजेक्शन के द्वारा, हालांकि वो वीक था, जब उसके साथ फाइट किया तो फाइट के साथ साथ एक प्रोटीन हमारे शरीर में डेवलप हो जाता है, प्रोड्यूस हो जाता है। उस प्रोटीन को ही एंटो, जो एंटीबॉडीज कहा जाता है। ओके, तो सिंपल लैंग्वेज में लिख सकते हैं कि that to fight against a pathogen our immune system produce a protein, specialised protein है वो प्रोड्यूस करते हैं and these are known as the antibodies. इनको हम एंटीबॉडीज कहते हैं। अब इसका फंक्शन क्या होता है एंटीबॉडीज का? इट आइडेंटिफाइज, किल्स और neutralise the pathogen in the body. हमारी बॉडी में ये आइडेंटिफाई करता है पैथोजन को, उसको या तो मार देता है या फिर उसको न्यूट्रलाइज कर देता है। न्यूट्रलाइज मतलब इनएक्टिव हो जाता है, वो निष्क्रिय हो जाता है, एक्टिव नहीं रहता, ओके, पैसिव हो जाता है। तो ये काम होते हैं एंटीबॉडीज के। तो एंटीबॉडीज क्या है? स्पेसिफिक प्रोटीन होता है। कौन डेवलप करता है, कौन प्रोड्यूस करता है? इम्यून सिस्टम प्रोड्यूस करता है। इससे क्या होता है, हमारी बॉडी है वो फाइट कर पाती है किसके साथ, प्रोटेक्ट कर पाती है हमें किससे, पैथोजन से। ओके, अब हम थोड़ा सा इम्यूनाइजेशन कोर्स समझ लें। हालांकि यही हमारा इतना ही टॉपिक था, लेकिन थोड़ा सा हम दोबारा से अच्छे समझ लें कि फिर ये इम्यूनाइजेशन क्या है। Immunization, it is a process by which a person becomes protected against specific disease through the vaccination. Immunization का अर्थ है कि हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करना, हमारे खुद को प्रोटेक्ट करना, इम्यून सिस्टम को किससे प्रोटेक्ट करना, किससे, वैक्सीन के द्वारा। यानी कि वैक्सीन दी जाएगी और उससे हमारी बॉडी में जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रॉन्ग होता है, तो इसको बोलते हैं इम्यूनाइजेशन। ओके, इम्यूनाइजेशन हिंदी बोलते हैं प्रतिरक्षाकरण, ऐसा कुछ होता है, तो इसे बोल देंगे इम्यूनाइजेशन। इम्यूनाइजेशन क्या है? It is a process by which a person becomes protected against disease through the vaccination. Vaccination के थ्रू डिजीज से लड़ने के लिए हमारी बॉडी तैयार हो जाती है, तो इसको बोलते हैं इम्यूनाइजेशन हो गया। ओके, वैक्सीनेशन क्या है सभी को पता चल चुका है वैक्सीनेशन क्या है, लेकिन फिर भी हम डिस्कस कर लें कि the act of introducing a vaccine into the body to produce immunity to specific to a specific disease, इसे वैक्सीनेशन कहेंगे। Vaccination means the act to introduce a vaccine into our body. हमारी बॉडी में वैक्सीन को डालना so that we can fight against a pathogen, तो उसे बोलते हैं वैक्सीनेशन। वैक्सीन है वो कैसे वर्क करती है कि these are the medical preparation that consist of inactive, dead या product of a specific pathogen. कि इसमें इनएक्टिव, डेड या फिर जो वीक है, कमजोर पैथोजन्स है, वो हमारी बॉडी में डाले जाते हैं। ओके, और इससे हमारी बॉडी है वो फाइट करने के लिए तैयार हो जाती है। तो ये वैक्सीन का वर्क होता है जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब थोड़ा सा लास्ट का टॉपिक रहता है। लास्ट का टॉपिक है कि ये जो वैक्सीनेशन है, जैसे आपने बच्चों ने भी लगाए होंगे, काफ़ी बच्चों को, काफ़ी को नहीं सभी बच्चों को काफ़ी सारे इंजेक्शन्स लगते हैं, वैक्सीनेशन होता है। तो ऐसे कौन से स्पेसिफिक जो डिजीज़ है जिनसे प्रोटेक्ट करने के लिए वैक्सीन लगती है, तो उनके हमें एग्जाम्पल देने, such as tetanus, diphtheria, whooping cough जिसको हिंदी में कुकर खांसी बोलते हैं, मेजल्स, पोलियो, ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी एंड हेपेटाइटिस। तो ये कुछ ऐसे हार्मफुल डिजीज़ हैं जिनसे बचने के लिए बच्चों को इंजेक्शन दिया जाता है या वैक्सीन दी जाती है। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट जिसमें हमने छोटे-छोटे कुछ टॉपिक किए। वैक्सीनेशन है क्या, ओके, इम्यूनाइजेशन है क्या, और वैक्सीन कैसे वर्क करती है, एंटीबॉडीज़ क्या है और एंटीबॉडीज़ करते क्या है हमारी बॉडी में। Okay, now let's move to the question answers. आज की वर्कशीट इजी है, इट मीन्स क्वेश्चंस भी इजी रहने वाले हैं। First one is the what is immunization. Immunization होता क्या है? It is a process by which a person becomes protected against specific disease through the vaccination. की एक प्रोसेस होती है जिसमें हम किसी स्पेसिफिक डिजीज से प्रोटेक्टेड हो जाते हैं। किसके द्वारा होंगे? वैक्सीनेशन के थ्रू होंगे। ओके, तो ये इम्यूनाइजेशन यानी अभी जो प्रोसेस चल रही है हमारे देश में तो वो क्या है? इम्यूनाइजेशन है, प्रतिरक्षाकरण की प्रोसेस चल रही है। वैक्सीन दी जाएगी, हमारी बॉडी है वो इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि वो कोरोना का सामना कर पाएगी। Now let's move to the second question. Second question दिया गया, name any four disease against which children get vaccination. कोई फोर डिजीज बतानी है जिसके अगेंस्ट बच्चों को वैक्सीन दी जाती है। So tetanus, chicken pox, polio, hepatitis are these four disease जिनके इंजेक्शन बच्चों को लगते हैं। Third one, how does a vaccine work. Vaccine work कैसे करती है ये बताना है। A vaccine works by training the immune system to recognise और कम्बैट पैथोजन। कि वैक्सीन वर्क कैसे करती है? वैक्सीन एक तरीके से ट्रेनिंग होती है किसकी? इम्यून सिस्टम की, कि टू रिकॉग्नाइज और कम्बैट पैथोजेंस, की पैथोजेंस को पहचान पाए और उनके खिलाफ लड़ पाए। टू डू दिस, इसके लिए क्या किया जाता है ट्रेनिंग के लिए? Certain molecules from the pathogen must be introduced into the body. कि कुछ मॉलिक्यूल्स है पैथोजन के हमारी बॉडी में डाले जाते हैं and this creates the ability to fight the disease in the body, और इससे हमारी बॉडी है वो उस डिजीज से लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। ओके, तो इस तरीके से वैक्सीन वर्क करता है। Now let's move to the fourth and the last question, what are antibodies. Antibodies क्या होती है? तो हम सिंपल लैंग्वेज में लिख सकते हैं कि this is a specific type of proteins. Okay, these are the specialised protective proteins होते हैं produced by the immune system. Immune system में प्रोड्यूस करता है और है क्या ये? स्पेशलाइज्ड प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स होते हैं and in response to the pathogen, pathogen के रिस्पॉन्स में इनको प्रोड्यूस किया जाता है। It provides protection to the body by killing और न्यूट्रलाइजिंग द पैथोजन। पैथोजन को मार के या फिर उसको न्यूट्रलाइज करके पैसिव करके, उसको इनएक्टिव करके हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं ये एंटीबॉडीज़ यानी स्पेसिफिक टाइप का प्रोटीन। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट, जिसमें टॉपिक हमारा इम्यूनाइजेशन वैक्सीनेशन का था, लेकिन घुमा थोड़ा ज़्यादा दिया। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी, समझ में आई, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.